तिब्बती धर्मगुरु परम पावन दलाईलामा जी का जन्मदिन दिल्ली स्थित मजनू के टीले पर तिब्बती समाज के द्वारा बड़ी धूमधाम से मनाया गया।
चौदहवें दलाईलामा तेजिन सयात्सो का जन्म 6 जुलाई 1935 को पूर्वी तिब्बत में हुआ था। धर्मगुरु दलाईलामा का जन्मदिन आज मजनू के टीले स्थित सेंट्रल तिब्बतियन स्कूल में बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। इस अवसर पर दलाईलामा की लंबी आयु की कामना के लिए पूजा अर्चना की गई और तिब्बती बच्चों के द्वारा कई सांस्कृतिक कार्यक्रम की प्रस्तुति भी की गई। दलाईलामा के जन्मदिन पर भारत तिब्बत समन्वय संघ की दिल्ली प्रांत महिला विभाग की अध्यक्ष संध्या सिंह को मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया। इस दौरान तिब्बती समाज के लोगों से संघ के राष्ट्रीय सह मंत्री युवा विभाग तेजस चतुर्वेदी ने मुलाकात भी की और संघ का उद्देश्य कैलाश मानसरोवर की मुक्ति एवं तिब्बत की आज़ादी के लिए हर तरह से तिब्बती समाज के साथ खड़ा है, यह भी अवगत कराया। दिल्ली महिला अध्यक्ष संध्या ने बताया कि जिस प्रकार दलाईलामा जो संपूर्ण विश्व में शांति के मार्ग पर चलकर तिब्बत की आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे हैं, उनको सन उन्नीस सौ नवासी में नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। वह संपूर्ण सब परिवार की तरफ से उनकी लंबी उम्र की कामना करती हैं और भारत ही नहीं संपूर्ण विश्व में भी उनके अनुयायी है जो उनकी लंबी उम्र की कामना करते हैं। इस अवसर पर भारत तिब्बत समन्वय संघ की दिल्ली महिला अध्यक्ष संध्या सिंह, राष्ट्रीय सह मंत्री युवा विभाग तेजस चतुर्वेदी, राष्ट्रीय कार्यकारिणी सदस्य कुणाल यादव, अजीत आदि लोग मौजूद रहे। इस बीच दलाईलामा जी के जन्मदिन को इंडिया हैबिटेट सेंटर में सेलिब्रेट किया गया, जिसमें भारतीय जनता पार्टी की केंद्रीय मंत्री मीनाक्षी लेखी और तमाम अधिकारीगण और तमाम तिब्बती लोग मौजूद रहे। सभी ने दलाईलामा जी के कर कमलों पर चलने की बात कही। इसी बीच कार्यक्रम में सभी ने भोजन का भरपूर आनंद लिया। दिल्ली से BCN news के लिए ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।